अभी अभी कृष्ण जन्माष्टमी हम लोगों ने मनाई है और अब इंतज़ार है, जी हाँ, radha ashtami. जी हाँ, radha ashtami kab hai 2023 में। Hello everyone, welcome back to my channel kunj official, our your channel. कैसे हो आप लोग? I hope so आप लोग बहुत अच्छे होंगे। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe कर लीजिए, नीचे बेल आइकन उसे प्रेस जरूर कर ले ताकि मैं जो भी नया वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास है। आज के वीडियो में बताने वाली हूँ, जी हाँ, radha ashtami kab hai और इसकी पूजा विधि क्या है। radha ashtami 2023, साल 2023 में कब है radha ashtami, जाने शुभ मुहूर्त, पूजा विधि एवं महत्व। radha ashtami 2023 भाद्र मास के शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि 22 सितंबर को दोपहर एक बजकर पैंतीस मिनट से शुरू होकर अगले दिन यानी 23 सितंबर को दोपहर बारह बजकर सत्रह मिनट पर समाप्त होगी। सनातन धर्म में उदया तिथि मान्य है, अतः 23 सितंबर को radha ashtami का व्रत रखा जाएगा। साधक 23 सितंबर को व्रत रखकर राधा रानी की पूजा आराधना कर सकते हैं। radha ashtami 2023 हर वर्ष भाद्र मास के शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि को radha ashtami मनाई जाती है। इस साल 2023 में 23 सितंबर को radha ashtami है। इस दिन राधा रानी का जन्मोत्सव मनाया जाता है। इसके लिए राधा रानी की नगरी बरसाने में उत्सव जैसा माहौल रहता है। इस विशेष और शुभ दिन पर राधा रानी और भगवान श्री कृष्ण की पूजा अर्चना की जाती है। साथ ही मनोकामना पूर्ति हेतु व्रत उपवास भी रखा जाता है। धार्मिक मान्यता है कि राधा रानी की पूजा उपासना करने से साधक के सकल मनोरथ सिद्ध हो जाते हैं। साथ ही आय, आयु और सौभाग्य में अपार वृद्धि होती है। धर्म ग्रंथों में निहित है कि राधा रानी की पूजा अर्चना बिना भगवान श्री कृष्ण की भक्ति अधूरी है। ऐसा कहा जाता है कि राधे राधे मंत्र का जाप करने से साधक पर भगवान श्री कृष्ण की असीम कृपा बरसती है। उनकी कृपा से साधक को सुदामा समान वैकुंठ लोक में स्थान प्राप्त होता है। आइए radha ashtami का शुभ मुहूर्त, पूजा विधि और महत्व जानते हैं। शुभ मुहूर्त पंचांग के अनुसार भाद्र मास के शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि 22 सितंबर को दोपहर एक बजकर पैंतीस मिनट से शुरू होकर अगले दिन यानी 23 सितंबर को दोपहर बारह बजकर सत्रह मिनट पर समाप्त होगी। सनातन धर्म में उदया तिथि मान्य है, अतः 23 सितंबर को radha ashtami का व्रत रखा जाएगा। साधक 23 सितंबर को व्रत रखकर राधा रानी की पूजा आराधना कर सकते हैं।
पूजा विधि। भाद्र मास के शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि को ब्रह्म बेला में उठे और राधा रानी को प्रणाम कर दिन की शुरुआत करें। दैनिक कार्यों को करने के पश्चात गंगा जल युक्त पानी से स्नान ध्यान करें। इस समय हथेली पर जल रखकर आचमन करें। इसमें हथेली पर रखे जल को तीन बार ग्रहण करें। आचमन के समय ओम केशवाय नमः, ओम नारायण नमः, ओम माधवाय नमः, ओम श्री केशवाय नमः मंत्र का जाप करें। अब अंगूठे से मुंह पोंछ ले। इसके बाद ओम गोविंदाय नमः ओम मंत्र बोलकर हाथ धो ले। अब नवीन वस्त्र धारण कर सूर्य देव को जल का अर्घ दे। तत्पश्चात पूजा गृह में चौकी पर वस्त्र बिछाकर राधा कृष्ण जी का मूर्ति स्थापित करें। अब पंचोपचार कर राधा रानी और भगवान श्री कृष्ण की पूजा करें। इस समय राधा चालीसा का पाठ करें। अंत में राधा रानी की आरती कर सुख समृद्धि और वंश की वृद्धि की कामना करें। आप मनोवांछित वर हेतु भी कामना कर सकते हैं। दिन भर उपवास रखें। कैसा लगा आप सभी को हमारा ये radha ashtami video, please comments करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलना। Thanks for watching, keep support.